हेलो फ्रेंट्स ये वीडियो में मैं आपको दिखा हूँगा कि माइक्रोस्कोप जो है ये डिजीटल माइक्रोस्कोप उसको एसेंपल कैसा किया जाएगा सबसे पहले माइक्रोस्कोप के साथ इतनी चीज़ें आएगी जो की इंडिविडियली होगी ये माइक्रोक्ता स्टैंड है ये इसका पाइप है इलाइन से सिसी ली है ये कैमरा पूर्डर है और ये उसका सप्लाई के लिए एडप्र होगि ये LED लाइट है तो सबसे पहले ये स्टेंड के उफर ये पाइप जो है इसको लगाएंगे पाइप के साथ ऐसे बोल्ट बढ़े दा इसे इसे लगाते हैं पीछे से बोल्टिंग करेंगे और इसके साथ ये एलन की टूल भी आएगा तो इसको अच्छे से टाइट कर सकते हैं तो ये इसमें सबसे पहले ये जो टॉपर है उसको बढ़नेंगे इसके लिए उपर ये जो ब्लॉक केप दिया हुआ है उसको निकालना पड़ेगा इसके उपर ये जो कैमेरा का वर्डर है उसको इना पीछे से आप डाइट करके पॉल्ट कर सकते हैं ये इसको पर जो बेंटरी इसे स्टॉप करने के लिए है और ये लिजे ना चला जाए उसके लिए अभी ये माइक्रोस्कोप का लेंस है इसके दोनों तरफ ये डगकन ड और ये सिसीडी है जो है उसमें भी डगकन लगाओगा उसका डगकन पॉल के इसमें लगा देना है ये लेंस को अधरी के अंदर लगा के ये साइड से लोक रग देना है और इसके उपर वापस वो ब्लॉक के बागा दिया है अब ये जो लाइट है एलेडी लाइट जो है वो यहां पर बगा सकते हैं पर इसको पूल देना है और लेंस में यहां पर तीनो तरफ जो है इसे बॉल बने होंगे बॉल में ये टॉप कर देना है तीनो स्कूल को एक जितना ही टाइट करना है ये हो गया है फिटिंग मेरीटी का इसको साथ में इसका पावर सप्लाई रगाएगा इसको में आप ही चेक दिया गया है उसको में लागा देना है और ये पावर होंग कर दिया इसको ये ली लाइट को भी होंग कर दिया अब यहां पर एड जो है ये रेडी में ऐसे रीडेटर दिया हुआ है इसको अब कम ज्यादा ऐसे कर सकते हैं ए लीडी बंद करना है तो इसको पूरा ऐसे बंद कर सकते हैं अब इसका व्यू जो है वो मोनिटर में देखने ज़़ी है अब यहां पर केमरा में जो है उसका व्यू आने लगा है और इसका जूम बगेरा इतर से सेट होगा ये जूम है जो की ऐसे करने से जूम बढ़ता है ये हाइस्ट जूम हो गया जूम काम करने के लिए ऐसे गुमान आया ये आपको जूमिंग दिखाए रहा है यहां से उपर नीचे हो सकेगा माइक्रोस्पोम जो पर इससे फोकस आएगा तो आभी इसमें मैनू भी दिए रहे हैं यहां पर मैनू बटन का स्वीच है यहां प आप एरो है यह डाउन एरो है यह प्लस माइनस तो मेनू बटन दबाएंगे तो यहां स्क्रीन के उपर मेनू आएगा जो की अभी चाइनीज लेंग्वेज में है अगर चाइनीज लेंग्वेज में है तो यहां पर जो लेंग्वेज दिया गया है यह मेनू जो है उसमें यहां पर लेंग्वेज सिलेक्शन है तो यह सिलेक्शन जो है उसको यहां एरो की से आप नीचे ला सकते हैं यहां लेंग्वेज में आ गया अब ये लेंग्वेज जो रखे करना है सेलेक्शन उसके लिए ये साइड वाला जो प्लस का बटन है उसको प्रेस किया तो यहां पर ये चेंज हो रहा है वैलिउ चेंज हो रहा है अब ये मैंने एक बार क्लिक किया चेंज हो गया और मेनू बटन को वापस प्रेस करूंगा ये सेंटर वाला तो लेंग्वेज जो है वो इंग्लीस हो जाएगा चाइनीज में से इंग्लीस लेंग्वेज हो जाएगा तो अब आप सारा कुछ यहां पर सेटिंग देख सकते है इसमें रेड ग्रीन ब्लू सेटिंग दिया हुआ है कॉंट्रस दिया हुआ है ब्राइटनेस दिया हुआ है रिजूशन भी आप अलग-अलग सेलेक्ट कर सकते हैं यह जैसे इतने रिजूशन जो है वो इसमें सपोर्ट है तो आप कोई भी रिजूशन जो है वो सेलेक्ट क को बढ़ा सकते हैं कम ज्यादा कर सकते हैं आपका आपजेक्ट जिस तरीके का हो तरीके से आप प्राइटनेस को ट्रस्ट जो है वो सेटिंग कर सकते हैं और लास्ट नहीं यहां पर सेव एक्जिट करके आप एक्जिट हो सकते हैं तो मैं आपको एक पीसी भी रखके दिखात ही रखा हुआ है इधर अभी मुझे सबसे पहले इसका जूम में सेट कर रहा हूं और उसके बाद में यह लाइट मैंने चलो की LED लाइट जो है वो मैंने ओंट की और आद मैंने फोकल्स सेट किया तो यह आप देख रहे है कि छोड़ा सा पी एफ जो है वो थिक बड़ा देख रहा है यह जो आईसी है तो काफी जूम दिख रही इससलिए मैं थोड़ा इसको जूम कांग करके दिखा रहा हूं आपको इसके लिए वापस फोकस सेट करना होगा यह देख रहा है आप कैपसिटर जो है और कितना बड़ा देख रहा है यह जो डायोड है वो आप देख सकते हैं कि यह वाला इसी जो है उसका पूरा लेट जो है वो प्लियर भी देख सकता है यह पीसीवी को देखने के लिए मैंने आपको बताया यह जो गौफाइस ही लगा हुआ है ग्लास में उसको भी देख सकते हैं उसके लिए जूम तोड़ा बढ़ाते हैं जूम बढ़ने के बाद उसको फोकस किया है उब भी आप देख सकते हैं कि कि यह जो ट्रैक्स है वो काफी बड़े बड़े दिख रहे हैं को अगर क्लियर लीज देखना है तो नीचे से उसको बैकलेट देना ज़रूरी होता है तो हम क्या करते हैं कि इसको बुमा देते हैं और बैकलेट को स्टार्ट कर देते हैं कर दिया और यह वाली लाइट को बन कर दिया है तो अभी जो है इसको यहां पर रखके आपको दिखा रहा हूं जूम मैंने आयस्ट कर दिया है अभी यह थोड़ा फोकल नीचे लिना पड़ेगा तो मैं इसको खोल के थोड़ा नीचे मूँ कर रहा हूं कर दिया। कर दिया नीचे रहा हुआ। आपको ब्लियर भी दिलक सकते हैं यहां पर इए सारे प्रेक्स कोस को आत्राइर में इसका अविज है इसका ब्राइटने से समय करे क्हां भी है । आपने सक्कान चेंग करें पर इस हैं। यहांसे जो आपका आप्जेक्ट है वह इसाब से आपको इसमें brightness contrast जो है वो change कर सकते हैं यह सारे tracks जो है आप ऐसे देख सकते हैं इसमें उसे बाहर निकल गया यहां से आप देख रहेगी सारे tracks जो है आप बड़े बड़े देख रहे हैं तो इस तरह से यह microscope है वो setting करना है और आसेंबल करके फिर उसका setting करना है